Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे पीरियड होने से पहले अपनी प्रेगनेंसी का एक ऐसा लक्षण जिससे आप क्लियरली कंफर्म हो पाएंगे कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं। दोस्तों, जब कोई महिला कंसीव कर लेती है, प्रेग्नेंट हो जाती है या फिर बहुत दिनों से वो कंसीव करने की कोशिश कर रही होती है, तो वो जल्दी से जल्दी जानना चाहती है कि वो प्रेग्नेंट हो गई है या फिर नहीं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसे लक्षण के बारे में जिससे आप जल्दी से जल्दी जान पाएंगे अपनी पीरियड के आने से पहले ही कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं या फिर नहीं, और इसके रीज़न के बारे में भी कि ऐसा क्यों होता है। तो दोस्तों, आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी किसी भी महिला के लिए एक बहुत ही खुशनुमा पल होता है। कोई भी महिला इस पल का बेसब्री से इंतजार करती है। जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं यानी कि कंसीव कर लेते हैं, तब आपकी बॉडी में कई सारे चेंजेस होते हैं। ये सारे चेंजेस आपके हार्मोनल बदलाव के कारण होते हैं। जब आपकी बॉडी में एस्ट्रोजन हार्मोन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ने लगता है, तब आपकी बॉडी में कई चेंजेस आपको फील होते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं वो कौन से चेंजेस हैं जिन्हें अपनी पीरियड के आने से पहले ही आप फील कर सकते हैं। पहला है आपकी स्मेल की क्षमता का बढ़ जाना। दोस्तों, जब आप कंसीव कर लेते हैं तब आपकी स्मेल करने की क्षमता बढ़ जाती है। ऐसे में जब आप अपना यूरिन पास करते हैं तो आपको यूरिन में भी स्मेल फील हो सकती है, क्योंकि इस समय आपकी स्मेल करने की क्षमता बढ़ जाती है। दूसरा है बार बार यूरिन आना। दोस्तों, प्रेगनेंसी के पहले लक्षण में ये आता है, जब आप प्रेग्नेंट हो जाते हैं तो आपको बार बार यूरिन जैसा फील होता है। तीसरा है आपके यूरिन का कलर चेंज हो जाना। दोस्तों, इस समय आपके यूरिन का कलर डार्क येलो हो सकता है या फिर यूरिन में आपको झाग जैसा भी फील हो सकता है। इसके अलावा भी एक ऐसा लक्षण है जिससे आप कंफर्म समझ पाएंगे कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। दोस्तों, आपके इंटीमेट हो जाने के बाद जब मेल स्पर्म फीमेल के एग से मिलता है और फर्टिलाइज होता है तो कई लेडीजों में इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है। इस ब्लीडिंग को देखकर आप समझ सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं। दोस्तों, ये आपकी पीरियड के 3 से 4 दिन पहले ही आते हैं और ये ब्लड के हल्के धब्बे जैसे समझ में आते हैं। आपकी प्रेगनेंसी कंसीव कर लेने के बाद ही ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है, जिसे देखकर आप आसानी से समझ सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं। दोस्तों, इस समय आपको नाभि के नीचे हल्का दर्द भी महसूस हो सकता है। इन सारी चीज़ों को देखकर आप समझ पाएंगे कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं या फिर नहीं। दोस्तों, मेरे द्वारा बताए गए जितने भी लक्षण हैं उनमें से एक दो लक्षण भी यदि आपको अपनी पीरियड से पहले समझ में आ रहे हैं तो आप एक और काम कर सकते हैं जिससे बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं। दोस्तों, इसके लिए आप अपनी मॉर्निंग की यूरिन लें किसी भी साफ सुथरे कंटेनर में।
और इसे किसी जगह में 10 मिनट के लिए रख दें। 10 मिनट के बाद आप उस यूरिन को दोबारा देखिए। अगर उस यूरिन में ऊपर झाग की तरह आपको हल्का हल्का बबल दिखाई दे, कुछ झाग सा समझ में आए, तो इसका मतलब है कि आप कंफर्म प्रेग्नेंट हैं। लेकिन यदि उस यूरिन में आपको कोई भी झाग या फिर बबल नहीं दिखाई देता तो इसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं। दोस्तों, ये एक बहुत ही सुलझा हुआ और सरल तरीका है अपनी प्रेगनेंसी को जानने और समझने के लिए। इस तरह से आप आसानी से समझ पाएंगे कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं या फिर नहीं। उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। कोई भी क्यूरीज होने पर आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें।